आज की हमारी क्लासेस में हम आपके साथ डिस्कस करने जा रहे हैं या एक्सप्लेन करने जा रहे हैं conditional formatting V B A macro programming में। कंडीशनल फॉर्मेटिंग, जैसे कि हमने आपको बताया कि हम किसी भी इसमें कॉलम में या रो में हम अपनी रिलेटेड कंडीशंस को ऐड कर सकते हैं। तो कंडीशन, जैसे कि लास्ट क्लास में फॉर्मेटिंग बताया था कि रिकॉर्डिंग इसको इजीली समझा जा सकता है फॉर्मेट में, ऐसे कंडीशनल फॉर्मेटिंग को भी आप रिकॉर्डिंग से इजीली समझ सकते हैं। फिर भी आपको बता दें कि कंडीशनल फॉर्मेटिंग लगता कैसे है। कंडीशनल फॉर्मेटिंग दो तरीके से लगता है। <coughs> पहला तो हमें ऐड करना होता है
या
उसकी कंडीशन, दूसरा उसकी फॉर्मेटिंग। जैसे कि हमने सिलेक्टेड सेल एक बार रिकॉर्ड करता हूँ मैक्रो को, और यहाँ पे हमने हाईलाइट मान लीजिए कि हमने ग्रेटर देन फिफ्टी कर दिया।
हंड्रेड फिफ्टी या
तो इसमें देखिए क्या हुआ रिकॉर्डिंग मैक्रो में। सबसे पहले जो यहाँ पे हमने क्या लिखा, सिलेक्शन सिलेक्शन डॉट ऐड, दिख रहा होगा। तो यहाँ पे होता है फॉर्मेट कंडीशन डॉट ऐड। कौन सा कंडीशन, कहाँ पे कंडीशन अप्लाई होगा, तो सेल की वैल्यू पे। उसका ऑपरेटर क्या है तो Excel ग्रेटर, और फॉर्मूला क्या है तो फिफ्टी। समझे?
ओके।
इसमें फॉर्मूला टू भी लगा सकते हैं, जैसे बिटवीन हुआ तो ग्रेटर देन फिफ्टी, तो फॉर्मूला वन और फॉर्मूला टू हो जाता है। जैसे देखिए यहाँ पे बताता हूँ आपको कि मैंने यहाँ पे बिटवीन का लगाया, बिटवीन, और हमने यहाँ पे ट्वेंटी और यहाँ पे मान लीजिए कि यहाँ पे सिक्सटी दे दिया एंड ओके करते हैं। तो आप यहाँ देखेंगे कि यहाँ पे आपका ये फॉर्मूला है आपका, यहाँ देखिए यहाँ आपको आ गया formula one and formula two, ठीक है सर।
ओके, ठीक है, दो कंडीशन।
तो यहाँ यहाँ पे हमें ऑपरेटर भी डालने की जरूरत नहीं है, बिना ऑपरेटर के भी हम कर सकते हैं formula one and formula two की मदद से। कैसे, चलिए हम आपको एक एग्जांपल बताते हैं। यहाँ पे तो यहाँ पे हमने रेंज, और रेंज मान लीजिए मैंने दे दिया B by B, B column, यह भी सिलेक्टेड भी हो सकता है, डॉट कंडीशन, ये फॉर्मेट कंडीशन है ना, हाँ, फॉर्मेट कंडीशन डॉट ऐड, ठीक है, जैसे कि यहाँ पे दिया हुआ है।
या ओके,
अब इसमें आता है टाइप, तो टाइप कौन सा है, तो यहाँ पे आप इसको सजेस्ट कर सकते हैं। आप देखेंगे तो नहीं, टाइप देना जरूरी है यहाँ पे, क्योंकि टाइप जो है विदाउट कंडीशन में है,
आ, उस वाले ब्रैकेट में मतलब। हम्म,
हाँ, तो टाइप आपको देना है क्या है, तो मैं कहाँ पे अप्लाई होगा, तो सेल वैल्यू पे आएगा। हमने बोला कि ऑपरेटर देना जरूरी नहीं है, हम फॉर्मूले वन पे ही दे सकते हैं कि ग्रेटर देन फिफ्टी डायरेक्ट, ठीक है। अब यहाँ पे कंडीशन दे दिया, बट इसकी फॉर्मेटिंग क्या होनी चाहिए, समझ गए?
या आ, हाँ, किस कलर में, किस टाइप में, या
हाँ, तो उसके लिए यहाँ पे हम लिखेंगे सेम, दोबारा लिखेंगे कि रेंज बी बाई बी, क्योंकि यहाँ पे कलर डालने का कोई ऐसा system नहीं दिख रहा है, दिख रहा है?
नहीं है, नहीं है या
Dot condition dot format, format condition, format condition. अब यहाँ पे ब्रैकेट में देना होगा कि कौन सा नंबर का, तो हमने दे दिया वन डॉट, हमने यहाँ पे मान लीजिए मुझे बोल्ड करने हैं, तो यहाँ पे हमने कर दिया कि font dot sorry font dot bold equal to true.
font bold.
और दो तीन देने हैं तो आप इसका यूज कर सकते हैं। तो हमने कॉलम बी में हम इसको रन करते हैं। तो ऑपरेटर से देना पड़ेगा हमें, हाँ ऑपरेटर देना पड़ेगा sir, Excel greater Excel equal operator देना पड़ेगा तभी वर्क करेगा। ऑपरेटर लिखने की जरूरत नहीं है, हम यहाँ पे इसको हटा देते हैं। अब रन होगा, अब रन हो गया। पता है कि ऑपरेटर आपको देना पड़ेगा इसमें। यहाँ पे कुछ भी नंबर आप लिखते हैं फिफ्टी से ऊपर वो बोल्ड हो जाएगा, फिफ्टी से नीचे लिखेंगे तो बोल्ड नहीं होगा, ठीक है sir।
Okay, but I think ये बोल्ड सर हुआ नहीं ना, ये बोल्ड अभी कहाँ हुआ? अभी रन करते हैं मे बी। यस,
इस तरह होगा ना, रन नहीं किया मैंने क्या इसको, कहने का मतलब जब रहेगा नंबर इस पे आप जाके देखें होम में कंडीशन फॉर्मेटिंग में ये अप्लाई है सर बी बाई बी में, दिख रहा है आपको सर?
हाँ अप्लाई तो है, यस।
बट यहाँ पे दिक्कत क्या है कि इन्वर्टेड कोमा में ग्रेटर देन फिफ्टी ले लिया हुआ है,
अच्छा वहाँ पे कॉमा नहीं देंगे because तो नंबर है ना, तो हमें I think
यहाँ पे दिया हुआ है कोमा।
दिया हुआ है इसमें।
अच्छा, ग्रेटर लगने के बाद ग्रेटर देन नहीं होगा, यहाँ पे इस तरह सिंपल लिखना पड़ेगा, अब अप्लाई हो जाएगा। अब यहाँ पे देखें आ गया सर कितना फिफ्टी, लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि पहले से यहाँ पे थे, इस कारण से दिक्कत हो गई है। अब अब आपका अप्लाई हुआ है। अब यहाँ देखिए मैनेज रूल में फिर सिलेक्शन मैं पहले क्लियर करता हूँ, जाइए ठीक है। अब इसमें ऐसा क्यों हुआ बताता हूँ आपको। <clears throat> जो अब मान लीजिए कि हम इसमें अगर एक से ज़्यादा अगर कॉलन लगाते हैं, एक से ज़्यादा अगर हम कॉलन लगाते हैं, एक से ज़्यादा कंडीशन पॉइंटिंग लगाते हैं, तो दिक्कत क्या होगा कि इसमें इंडेक्स नंबर पे दिक्कत हो जाएगी। हमने यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, हमने लिखा हुआ है फॉन्ट वो यहाँ पे वन, समझ गए?
ओके।
तो लास्ट में लगेगा उसकी प्रायोरिटी होती चली जाएगी, जो सीक्वेंस में सबसे ऊपर होगा, लास्ट नहीं तो फर्स्ट फर्स्ट में। इसीलिए आप यहाँ देखते होंगे <clears throat> यहाँ पे एक लिखता होगा सेट प्रायोरिटी, ठीक है आपको।
ओके।
तो इसने बोला selection dot format condition, selection dot format condition dot count. उसने देखा कि पहले कितना फॉर्मेट लगा हुआ था, फाइव, मतलब कि पांचवा, तो पांचवा जो कंडीशंस है वो उसकी प्रायोरिटी फर्स्ट हो जाए, समझे?
हेलो अनिल जी, अनिल जी समझ में आया?
Yes sir, yes sir, yeah
तो इस तरह से कंडीशनल फॉर्मेटिंग को आप एक्सटेंड कर सकते हैं। तो आप एक काम कीजिए, मुझे अभी एक ऑटोमेटेड अटेंडेंस का फॉर्मेट बना के दीजिए।